और चीन ने ताइवान के मुद्दे पर अमेरिका को सख्त चेतावनी दी है। सिंगापुर में दोनों देशों के रक्षा मंत्रियों ने मुलाकात की, लेकिन बैठक के दौरान चीन के रक्षा मंत्री ने अमेरिकी रक्षा मंत्री को धमकी भी दी। देखिए रिपोर्ट।
चीन किसी भी कीमत पर ताइवान को हड़पना चाहता है, ताइवान के नागरिकों को अपना गुलाम बनाना चाहता है, फिर चाहे उसे दुनिया से ही क्यों ना लड़ना पड़े। ठीक ऐसी ही एक झलक सिंगापुर समिट के दौरान मिली, जब चीन ने ताइवान के मुद्दे पर सीधे सीधे अमेरिका को ही धमका दिया। दरअसल अमेरिका के रक्षा मंत्री बनने के बाद लॉयड ऑस्टिन ने सिंगापुर में पहली बार चीनी रक्षा मंत्री से औपचारिक मुलाकात करने पहुंचे, लेकिन ये मुलाकात अमेरिकी रक्षा मंत्री ऑस्टिन के लिए उस वक्त असहज हो गया जब ताइवान मुद्दे पर चीन ने खिसियानी बिल्ली की तरह अमेरिका को खरी खोटी सुना दी। China के रक्षा प्रवक्ता के मुताबिक चीन ने अमेरिका से साफ लफ्जों में कह दिया कि ताइवान चीन का हिस्सा है और इसके एकीकरण पर दृढ़ता से कायम है। चीन को नियंत्रित करने के लिए ताइवान का इस्तेमाल कभी सफल नहीं होगा। ताइवान को अमेरिकी हथियार देने बंद किए जाएं, क्योंकि अगर कोई ताइवान को चीन से अलग करने की हिमाकत करता है तो चीनी सेना निश्चित रूप से युद्ध शुरू करने से नहीं हिचकेगी। इस बीच अमेरिका ने भी चीन को कड़ी नसीहत देते हुए ताइवान को अस्थिर न करने की हिदायत दी है।
और अहम खबर है चीन से जुड़ी हुई, अंतरिक्ष का सुपर पावर बनना चाहता है चीन। अंतरिक्ष में दूसरा Space station बनाने में Dragon जुटा हुआ है। पिछले साल ही चीन ने Space station तैयार किया था।
कभी सुपर पावर बनने की चाहत तो कभी अंतरिक्ष में अपनी शक्ति दिखाने की चाहत। चीन की ये विस्तारवादी नीति न सिर्फ जमीन पर बल्कि आसमान के लिए भी खतरनाक साबित हो सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि चीन अंतरिक्ष के क्षेत्र में घुसपैठ कर खुद को वहां का किंग घोषित करने की योजना पर काम कर रहा है। चीन ने पिछले साल ही Space station के पहले मॉड्यूल को अंतरिक्ष में स्थापित किया था, जिसे Dragon ने तियागोंग नाम दिया, जिसका अर्थ होता है स्वर्ग का महल। चीन ने अब नए Space station को डेवलप करने के लिए अपने 3 अंतरिक्ष यात्रियों को 6 महीने के लिए अंतरिक्ष में काम करने का जिम्मा सौंपा है और इस साल के अंत तक चीन इस अंतरिक्ष केंद्र में मेंगतियांग साइंस लैब जैसे और मॉड्यूल को जोड़ने की दिशा में काम कर रहा है। इतना ही नहीं, चीन अगले साल सुनतियान नाम के टेलीस्कोप को अंतरिक्ष में स्थापित करेगा, जो Space station के करीब ही उड़ान भरेगा। ये टेलीस्कोप मरम्मत और ईंधन के लिए Space station से ही जुड़ा रहेगा। इससे पहले सोवियत संघ और अमेरिका पहले ही अंतरिक्ष में Space station बनाने का कारनामा कर चुके हैं, जबकि चीन ऐसा करने वाला तीसरा देश है।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।